जय हिंद, नमस्कार साथियों, मैं योगेश मिश्रा आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, आप भी एक आदरपूर्ण नौकरी अर्थात शिक्षक बनने के लिए प्रयासरत हैं और निरंतर यूपी TGT PGT 27 हजार नई शिक्षक भर्ती विज्ञापन का इंतजार भी कर रहे थे। तो कहते हैं कि गुरु का आदर करना चाहिए, लेकिन इस कलयुग के भ्रामक, झूठा और ठग शिक्षक के बाद सच्चे गुरु से भी लोगों का विश्वास उठ रहा है। जैसा कि आपने देखा कि लिखा गया है TGT PGT 27 हजार नई शिक्षक भर्ती विज्ञापन बुधवार को। तो इसका क्या मतलब है, विज्ञापन आएगा नहीं आएगा, आएगा तो कितने पदों पर आएगा, सारी चीजें हम जानने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो साथियों, 27,000 भर्ती को लेकर ही इतना ज्यादा अफवाह फैलाया जा रहा है, लगातार आप लोगों को भ्रमित किया जा रहा है। कोई बोलता है कि मेरी चयन बोर्ड के अध्यक्ष से, अधिकारियों से वार्ता हुई है, सारा दिन हमने मेहनत की आपके लिए। तो कोई बोलता है कि चुनाव की डेट घोषित होते ही TGT PGT का विज्ञापन आ जाएगा। अरे मेरे भाई, आप ही जारी करोगे क्या Naya vigyapan? ऐसा कब बोर्ड ने आपसे कह दिया? ये जानकारी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने अभी हाल ही में दी थी और वो भी विज्ञापन की बात नहीं कही गई थी। ये बोला गया था कि चुनाव की डेट के बाद एग्जामिनेशन कैलेंडर की बात कही गई थी कि एग्जामिनेशन कैलेंडर जो है वो घोषित किया जाएगा और जिसमें आपकी lt grade शिक्षक भर्ती भी शामिल होगी। तो TGT PGT कहाँ से इसके बीच में आ गई, जबकि TGT PGT उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग नहीं, माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड जारी करता है। और साथियों, सबसे ज़्यादा शर्मनाक बात तो ये है कि जो है ऐसा सीनियर अध्यापकों के द्वारा बोला जा रहा है। कोई 50 साल का इंग्लिश का टीचर है तो कोई किसी और विषय का। और इतना ही नहीं, इसी बीच अपनी फ्रॉडबाजी यानी कि मार्केटिंग भी शुरू कर दिए हैं। तो आप सभी लोग इनसे सतर्क रहिएगा, सावधान रहिएगा। और इनका कहना है कि व्हाट्सअप नंबर ले लो, नोट्स खरीद लो। अरे भाई, जब ऐसा टीचर थोड़े व्यूज के लिए ऐसा गिर सकता है तो तुम काहे के टीचर और तुम्हारी नोट्स ही फिर किस काम की होगी। आदरणीय अध्यापक जी, लोगों को कमेंट बंद करके ठगना और भ्रमित करना छोड़ दीजिए। हमारे तमाम भाई बहन लगातार परेशान हो रहे हैं, व्हाट्सएप पर मैसेज कॉल करके लगातार जो है पूछते हैं कि सर जो है इनके द्वारा कही गई बात क्या सही है क्या, और इन लोगों का वीडियो भी भेजते हैं। और आज तो इन्होंने हद ही पार कर दिया। इनका कहना है कि बुधवार यानी कि 5 जनवरी 2022 को विज्ञापन आ रहा है 200%। और ये भी कहना है कि पदों की संख्या को लेकर आप सभी को गुमराह किया जा रहा है और यहाँ पर जो विज्ञापन ये 27,000 पर ही जारी किया जाएगा। आदरणीय गुरुवर, कुछ पता भी है आपको, अधियाचन आया है मात्र 5000 के आसपास पदों का और उसमें से भी 350 से ज़्यादा अभ्यर्थी 2016 के हैं जो कि चयनित हैं। और यहाँ पर 1200 से 1300 के आसपास के करीब यहाँ पर 2021 के चयनित अभ्यर्थी भटक रहे हैं और जिनका समायोजन भी जो है इन्हीं अधियाचनों के अंदर होना है। तो फिर यहाँ पर सही सलामत 5000 पद भी नहीं बचते हैं तो भर्ती 27,000 पर कहाँ से आ जाएगी। और रही बात बुधवार को विज्ञापन आने की, तो देखिए अभी चयन बोर्ड खुद भी हाथ पांव झटक रहा है कि आचार संहिता के पहले विज्ञापन नहीं जारी कर पाएंगे।
और जनवरी के अंत तक जारी होने की संभावना जताई गई है। तो ऐसा कमेंट बंद करके भ्रामक चीज़ें बिल्कुल भी मत फैलाइए। आप एक सीनियर अध्यापक हो। और देखिए साथियों, अगर आप चाहते हैं कि TGT PGT 27 हजार नई भर्ती का विज्ञापन जारी हो तो यार घर से बाहर निकलना पड़ेगा, तभी यहाँ पर कुछ हो पाएगा। आपने देखा कि प्राथमिक के लिए लगातार अभ्यर्थी जो है परेशान थे और यहाँ पे जो है भयानक धरना प्रदर्शन देखने को मिल रहा था और इसीलिए सरकार झुकी और यहाँ पर सत्रह हज़ार नई प्राथमिक शिक्षक की घोषणा की गई। हालांकि अभ्यर्थी अभी भी परेशान है, कहना है कि जो ये पदों की संख्या है इसको बढ़ाई जाए तो हो सकता है कि संख्या भी बढ़ाई जाए आने वाले समय में, क्योंकि अभी भी लगातार छात्र प्रयासरत हैं। तो इसी प्रकार से अगर आप सभी भी जो है संख्या बल जो है प्रदर्शित करेंगे तभी हो सकता है कि यहाँ से विज्ञापन जारी किया जाए, नहीं तो चयन बोर्ड ऐसे ही ढीला पड़ा रहेगा। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो हमारे तमाम सारे साथी लगातार परेशान भी हैं, जैसा कि आदरणीय युवा मंच या फिर प्रतियोगी मोर्चा हो। और इसी के संबंध में कल एक बार फिर से साढ़े ग्यारह बजे माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में अनिल सिंह जी अपनी टीम के साथ पहुंचेंगे, तो वहां उनका भरपूर सहयोग करिए, संख्या बल दिखाइए, तभी नया विज्ञापन भी जारी होगा और पदों की संख्या में बढ़ोतरी भी होगी। और इसके लिए ये चैनल भी लगातार प्रयासरत है और दोनों संगठनों के संपर्क में बना रहता है, चयन बोर्ड के संपर्क में बना रहता है और आगे की जो भी जानकारी होगी ऑथेंटिक आप सभी तक पहुंचा दी जाएगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।